ऋग्वेद से पचासी, एटी फाइव। मानवीकरण, इन्द्रदेव। इन्द्रदेव चिर युवा हैं, सुशोभन सुदर्शन हैं, आभूषणधारी हैं, ज्ञानी हैं, विविध गुणों से पूर्ण हैं, अतुलनीय, सर्वजयी, महाबली हैं, अजेय हैं। उनकी वाणी समयानुसार मधुर और प्रचंड गर्जन के समान है। वे प्रचंड मतवाले बलशाली सांड की भांति हैं। वे जरा मुक्त हैं। उनका शरीर विशाल है। उन्हें सोमपान अत्यंत प्रिय है। जब वे भरपूर सोमपान कर लेते हैं तब उनका उदर विशाल हो जाता है। ऐसी स्थिति में उनका अपार बल बल पूर्णतः जागृत हो जाता है। परशु जैसे सहजतापूर्वक वृक्ष को काटता है, मुग्दर जैसे मिट्टी के बर्तन तोड़ता है, वैसे ही शत्रु समूह को वे सहजतापूर्वक विनष्ट कर देते हैं। आप शत्रुओं के महाकाल और मित्रों के रक्षक हैं। हे स्वर्ण मुकुटधारी, हे लौह कवचधारी, आप दाहिने हाथ में प्रचंड वज्र धारण करते हैं, जिसके प्रहार से विशाल से विशाल पर्वत भी खंड खंड हो जाते हैं। हे इन्द्रदेव, आप ज्योति स्वरूप हैं। आपका गर्जन प्रचंड और असहनीय होता है। आप पृथ्वी रूप हैं। आप वृष्टि के द्वारा माता की भांति सृष्टि के पालन करता हैं। MadanMoहन तरुण के द्वारा लिखित एवं उन्हीं के द्वारा पठित।